बिसमिल्लाइ अक्मानिवाहीम अस्वाम्रेकल वीवर्स मीड है कि आप सब खेले से होंगे आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी प्यास वले बिंडिया क्रेले बनाने का तरिक्का यहां पर मैंने एक किलो बिंडिया लिया है इसको पहले मैंने अच्छी तरह दो कर खुश कर और इसको इस साइस में काट लिया है आदा किलो गड़े ले लिए इंको मैंने चीलए चील कर दोलिया और नमक लगा कर मैंने ब Θा आपदारां पंदराश के लिए ठाकर ईसको अब रख दिया रख दैन है चार बड़े साइस में प्यास रही होंगे चलते अपनी रेसिपी त अब से पहले अब हमारे जीम देशी चरब पर नूए तो अब सब्सक्राइब करें और प्रेस करें ताके याने वाली हर्ट वीडियो आपको टाइम पर मिलती रहे। अब सबस्यों पर चलते हैं अपनी रेस्पी की तरफ बिसमिल्ला रुक्मानि मुणाइम सबसे पहले हम यह पर डालेंगे जरूरत के मताबिक ओर मैंने यह पर डाल लिये तकरीब एक प्याली के करीब अब हम इसको तरह हम अच्छी तरह गरंगे आप अब इसमें करेले डाले अब इसको इतना फ्राइ करूंगी कि इनका कलर लाइट ब्राउन होना शुरू हो जाए यहां पर क्रेले लाइट ब्राउन हो गए हैं अब हम इसको एक लैदा से पेलेट के अंदर नकाल लेंगे यहां पर मैंने एक प्लेयर पे लग से प्रेलों को नकाल लिया है अब इसी ऑईल के अंदर हम बिन्डियों को डाल देंगे बिन्डियों को ओल में डाल कर पांच मिनिट के लिए फ्राइ करेंगे मीडियम फ्लेम पर यहां पर मैंने बिन्डियों को पांच मिनिट के लिए पका लिया है अब हम इसको भी एक लैदा से प्लेट के अंदर नकाल लेंगे यहां पर बिन्डियों को मैंने एक लइदा से प्लेट के लिए अब यह जो बाकी की ऐला अभाकी ला कि इसमें डालेंगे प्यास न्वाई में कटे में इसको अची तरह मिक्स करेंगे अच्छी रहा मिस करके मैं प्याजों को शिफ इतना पकाऊंगी यह थोड़े से नरम होगे प्यास यहां पर थोड़े से नरम हो गए अब इस काइम पर हम इसके अंदर कालिमिर साबत जीरा अलोंग डालेंगे दाल के से अच्छी तरह करेंगे यहां पर मैं प्यासों को दो से 30 मिनट के लिए और मैं चुछ एऊ पर मैंने थे जाने प्यास ओर सापल मसालर डाल करों इसके अच्छी तरह 2-3 मिनट के लिए बका लिए अब वन уг्डिया समाओन का पेस्ट डालेंगे दाल करेंगे, इसको यहां पर मैं एक मिनट के लिए और पकाऊंगी, यह बहुत ही मज़े की रेसिपी बनती है, इस रेसिपी को ज़रूर इस मैंतर के साथ ट्राइ करें, प्यास यहां पर नर्भ हो गए, अब हम इसमें तीन अजर टोमाटर डालेंगे, और चार से पांच हड मिर्चे, डाल करेंगे, यहां पर मैं तब तक बकाऊंगी, जब तक टमाटर नरम नो हो जाए, यहां पर टमाटर बिल्कु नरम हो चुके हैं, अब हम इसमें डालेंगे पॉडर मसाले, टू टेबर स्पून लाल मिर्च का पॉडर, बन टीस्पून कोटीवी मिर्चे, टू नमक हजब जरूरत, यहां पर नमक मैं कम इस्तमाल करूंगी, क्योंके क्रेलों में हमने पहले से ही नमक लगा कर इसको अच्छी तरह साफ किया था, तो हम नमक अगर कम होगा तो हम बाद में और एट कर लेंगे, इन सारे पॉडर मसालों को डाल कर अच्छी तरह अच्छी तरह बूंगी, ताकि इनका कच्छा बन जो हो खत्म हो जाए, एक पॉडर मसाले मटाल के लिए अच्छी तरह बूना है, अब हम इस टाइम पर क्रेलों भी साथ ही डाल देंगे, इसको अच्छी तरह मिस्करेंगे, और इसको दो मिनट के लिए अच्छी तरह पका कि अच्छितर निए डालें अभर्य की दॲयों कर》 बिंधिय डाल करों मिक्स करेंगे अभर्य वरकल, तरह रुछु पॉत प्राइल हो दो अफ़ तरह मिक्स करेंगे इसको अच्छी तरह मिक्स करेंगे मिक्स करके इसको मैं बंड रखने में 5-7 मिनिट के लिए बिलकुर ये मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे 5-7 मिनिट के लिए मैंने अच्छी तरह इनको पका लिए माशाला हमारा प्यास क्रेलेप इंडिया का धास सालन बिलकुल त्यार हो गया है अब हम इसको कर लेते हैं डिश आउट मारे जुछ झंड आउस बखने में आउस प्ल यार्टी वियर करेली अगर आपको अच्य लगी ओँ तो इसको ला-इक नहीं को लगे मेग अगर अगर अमयर मैंची मुश्टि इसको पूलन करें ताके मेरे जो बेडोर अटाकर मेरे आने झाल झाल